Friends, welcome in my YouTube classes. I am Rahul Gupta, your science expert. Let's start class 11th chapters. Subscribe my YouTube channel Chemistry Learning with Rahul Gupta. So uh, students, today I am starting chapter first class 11 some basic concept of chemistry. Students, one by one एक एक करके टॉपिक्स वगैरह समझते चलते हैं। Class 11th students, welcome in class 11. चलिए स्टार्ट करते हैं। कॉपी पेन उठाइए और केमिस्ट्री की इजी बनाइए। चलिए स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स यदि हम बात करें केमिस्ट्री की तो केमिस्ट्री आपको पता है कितनी इंपॉर्टेंट है। आपने क्लास टेंथ में पढ़ी थी बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस और इक्वेशंस के बारे में। इसके अलावा कार्बन और उसके compounds, periodic table, metal non metal, metalloids और बहुत सारी ऐसी। So today we will start about the definition. Students, chemistry is the science of molecules and their transformation. It is the science not so much of 100 elements but of the infinity varieties of molecules that may be built from them. That is the definition by Roald Hoffmann. Students, that is the first page definition of class 12th, class 11th. So students, अब हम बात करते हैं केमिस्ट्री डेफिनेशन हमने स्टडी की। केमिस्ट्री देखिए बहुत सारे पार्ट्स हैं। केमिस्ट्री की हम बात करें तो केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, जियोलॉजी और ऐसी बहुत सारी ब्रांच है साइंस की। हम केमिस्ट्री के बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, केमिस्ट्री जो अपने आप में यदि हम बात करें तो नॉर्मली केमिकल्स से मिलकर बनती है और इसका बहुत सारा एक्सप्लेनेशन है। आप, आपको हमारे देखिए नॉर्मली जो थ्योरीज या लॉज आप पढ़ते हैं वो बेसिकली दूसरी जो फॉरेन साइंटिस्ट है उन्हीं की बेस पर पढ़ते हैं। पर आज मैं आपको कुछ ऐसे साइंटिस्ट के नेम भी बताऊंगा जिन्होंने हमारी केमिस्ट्री में भी एक्सप्लेनेशन दिए थे, उन्होंने एक्सप्लेन किया था। सो, यदि हम बात करें तो एंशिएंट इंडिया में केमिस्ट्री को रसायन शास्त्र, रसायना या रस क्रिया या रसवेदा भी कहते हैं। स्टूडेंट्स, इसमें metallurgy, medicine, manufacture of cosmetics, glass, dyes और ऐसी बहुत सारी चीजें मोहनजोदड़ो जो पुरानी संस्कृति है, हड़प्पा संस्कृति में भी ये प्रूफ हो चुका है कि केमिस्ट्री बहुत ज्यादा पहले भी डेवलप हो चुकी थी। आप जानते हैं ऐसे बहुत सारे मेटल जैसे कि iron, copper, gold, silver, platinum, ऐसे बहुत सारे मेटल्स के बारे में पहले हम डिस्कस कर चुके हैं। स्टूडेंट्स, आपको पता होगा कि क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा था atom, the structure of atom, उसमें भी महर्षि कणाद थे जिन्होंने परमाणु के बारे में बहुत पहले ही वेदों में एक्सप्लेन कर दिया गया था। आज हम उसी के बारे में थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन करते चलिए, आप नोट करते चलिएगा स्टूडेंट्स। तो इसके बारे में मैं बहुत एक्सप्लेन आपको दूंगा स्टूडेंट्स। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियोस। सो स्टूडेंट्स, आप केमिस्ट्री को जनरली अपने आसपास देखेंगे तो डाइजेशन प्रोसेस और ऐसी बहुत सारी चीजों के बारे में एक्सप्लेनेशन किया गया है।
So chemistry is composition of matter, structure of matter, properties of matter. Matter के बारे में पूरा सब कुछ पढ़ लेंगे क्योंकि मैटर ही हमारा सबसे पहला इंपॉर्टेंट टर्म है। तो मैटर अपने आप में वो है जो कुछ मास और वॉल्यूम को कंटेन करता है। लाइक like हमारी बॉडी की बात करें तो बॉडी में मास भी है, वॉल्यूम भी है, मेडिसिन है। ये हमारी डेली लाइफ में बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। केमिस्ट्री की बहुत सारी ब्रांच है जिनके बारे में हम पढ़ेंगे। So students, you can check that a lot of type of use in regular life, that is the branches of science like mineralogy, biotechnology, environmental science, metallurgy, forensic, pharmaceuticals, toxicology, medicine, agriculture, biochemistry, nutrition, ये सब साइंस की ब्रांच हैं। आप ऐसे ही नोट करते चलिएगा, यही बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स आपके बन जाएँगे स्टूडेंट्स। तो अब क्वेश्चन ये बनता है आपके पास कि हमारी डेली लाइफ में ये चीजें क्यों इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि हमारी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस होते हैं, रेगुलरली चेंजेस होते हैं, बहुत सारी चीजें हम यूज करते हैं like fertilizers, like alkalis, like acid, salt, dyes, polymers. ये बहुत सारी चीजें हम रेगुलर अपनी लाइफ में यूज करते हैं और ये कितने इंपॉर्टेंट ये भी हमें पता है। Drugs, soap, detergent, metals, alloy, inorganic और ऑर्गेनिक केमिकल्स। सो केमिस्ट्री में तो बहुत सारी चीजें भरी पड़ी हैं, आप जितना चाहो उतना पढ़ लो, केमिस्ट्री कम ही कम है, जितना आपको ठीक लगता है। चलिए हम बात करते हैं थोड़ा थोड़ा करके। तो फूड में आपको पता ही कि केमिकल्स होते हैं, विटामिन्स, प्रोटीन्स, फैट, मिनरल्स, उसके अलावा हेल्थ केयर प्रोडक्ट और दूसरे प्रोडक्ट लाइक सनस्क्रीन है या आपकी और चीजें, super conducting ceramics, conducting polymers, optical fibres, mineral solid state devices. So ये भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट हैं जो कि आपके यूज होते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप हमेशा केमिस्ट्री कहते हैं केमिस्ट्री बहुत टफ है, तो केमिस्ट्री तो स्टूडेंट्स आपकी डेली रेगुलर लाइफ में है। आप सीएफसी फ्रीज में यूज करते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो कि अपने आप में एक सबसे ज्यादा जो ओजोन लेयर है उसे डिफ्लेक्ट कर रही है कंटिन्यूअसली। सो स्टूडेंट्स, यही चीज आपको यहाँ पर पढ़ना है कि केमिस्ट्री अपने आप में क्या चीज है, क्या एक्सप्लेन करती है, वो चीज देखते हैं। So we will understand about use of enzyme for large scale production of enzymes. तो आपको पता है कि नए नए टॉक्सिक, टॉक्सिक मटेरियल्स की सिंथेसिस आप केमिस्ट्री में यानी कि मैटर क्लासिफिकेशन में पढ़ते हैं। सो स्टूडेंट्स, देखो आपको इंपॉर्टेंस पता है कि केमिस्ट्री कहां कहां यूज हो रही है। इतनी सारी मेडिसिन हैं, कैंसर में थेरेपी यूज हो रही है और दूसरे हमारी जो ट्रीटमेंट है, आजकल की बात करें तो कोरोना के बारे में, कोरोना की वैक्सीन पर कंटिन्यूअसली रिसर्च चल रही है ताकि हमें जल्दी से जल्दी कुछ ऐसा प्रोवाइड हो जाए जो कि हमारे इस महामारी को रोक दे। उसके बाद हमारी मैटर ऑफ स्टेट्स में नॉर्मली तीन है, सॉलिड, लिक्विड, गैस। सॉलिड के मॉलिक्यूल्स हमेशा फिक्स होते हैं, उनके बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा होता है, इनके बीच के पार्टिकल्स होते हैं उनका गैप हमेशा इक्वल रहता है। ये बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जिन्हें आप यहाँ पर पढ़ेंगे, आपने पढ़ा भी है। तो states of matter, solid, liquid, gas, इनकी प्रॉपर्टीज को आपको बहुत अच्छे से रिवाइज करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए लिक्विड के पार्टिकल जो होते हैं उनमें थोड़ा गैप होता है, वो थोड़े लूज होते हैं, फ्रीली मूवमेंट करते हैं, इंटरेक्शन कम होता है, डेंसिटी भी डिपेंडेंट करते हैं। तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर किसमें डेफिनेट साइज होता है, किसमें डेफिनेट वॉल्यूम होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, गैस पार्टिकल्स की बात करें तो गैस पार्टिकल्स हमेशा ओपनली रहते हैं, आप कितना भी उसे फिक्स करने की कोशिश करें ना तो उनकी कोई फिक्स शेप होती है ना ही उनका कोई फिक्स वॉल्यूम होता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। ठीक है students, no definite volume, no definite shape, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म इसमें आप स्टडी करेंगे। थोड़ा बेसिक से स्टार्ट करेंगे, अभी आपने शुरुआत करी है बच्चों, आपको इंटरेस्ट आना चाहिए chemistry में। आपको पता है कि हम सॉलिड लिक्विड गैस को एक दूसरे में इंटर कन्वर्जन जानते हैं, एक दूसरे में चेंज अप कर सकते हैं। लाइक आइस की बात करें, थोड़ा सा हीट वो हो जाए तुरंत लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। लिक्विड की बात करें उसे और थोड़ा सा हीट कर दें तो वो आपका गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। So we know very well that the state of matter will interconvertible. जो स्टेट ऑफ मैटर है हमारी वो एक दूसरे में इंटरकन्वर्जेबल है, वो एक दूसरे में यूज हो सकती हैं। सो स्टूडेंट्स, मैटर की बात करें तो दो टाइप के मैटर में डिवीजन होता है, एक मिक्सचर, एक प्योर सब्सटेंस। मिक्सचर भी दो टाइप का होता है, जिनमें आपका होमोजीनियस मिक्सचर और हेटेरोजीनियस मिक्सचर है। तो मैटर जो है वो प्योर सब्सटेंस और मिक्सचर के बेस पर है। प्योर सब्सटेंस हमारा केवल सिंगल टाइप के एटम्स या मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। मिक्सचर की बात करें तो मिक्सचर से आपको समझ में आ रहा है कि वहां पर दो या दो से ज्यादा टाइप के सब्सटेंस बिना किसी फिक्स रेशियो के एक दूसरे में प्रेजेंट होते हैं। जैसे ही हम प्योर सब्सटेंस में हम बात करें वहां सारे एलिमेंट्स भी आते हैं, इसके अलावा कुछ कंपाउंड भी होते हैं जिनमें एलिमेंट्स एक फिक्स रेशियो में, एक फिक्स मास रेशियो के बेस पर फॉर्म्ड होते हैं। अब एलिमेंट या कंपाउंड को जब आप किसी भी प्रोपोर्शनल पर मिक्स करते हैं तो वो मिक्सचर बन जाता है। जैसे कि वाटर शुगर का मिक्सचर, वाटर सॉल्ट का मिक्सचर, वाटर सैंड का मिक्सचर या और किसी भी चीज का आप मिक्सचर करेंगे तो उन मिक्सचर में किसी भी तरीके का कोई फिक्स रेशियो नहीं होता। मैंने अभी आपको बताया कि मैटर दो टाइप में होते हैं, एक मिक्सचर में, एक प्योर सब्सटेंस में। मिक्सचर भी दो टाइप बताए, होमोजीनियस, हेटेरोजीनियस। होमोजीनियस मिक्सचर की बात करें और प्योर सब्सटेंस की बात करें तो प्योर सब्सटेंस में दो चीज़ बताई, एक एलिमेंट, एक कंपाउंड। एलिमेंट जितने भी एलिमेंट केमिस्ट्री में है, लगभग 118, 118 एलिमेंट्स हैं, जिनमें केवल एक सिंगल टाइप के एटम्स प्रेजेंट होते हैं, उन सब्सटेंसेस को हम एलिमेंट कहते हैं। जैसे कि sodium, copper, silver, hydrogen, oxygen, fluorine, chlorine, neon, bromine, iodine, ये सब अपने आप में क्या है, ये सब एलिमेंट हैं और बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। ठीक है बच्चों, बच्चों वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियोस को लाइक ज़रूर करें। सो, एलिमेंट्स वो होते हैं जिन्हें हम उनके कांस्टेंट पार्टिकल से, चाहे किसी भी मेथड से, फ़िज़िकल या केमिकल मेथड से उन्हें सेपरेट आउट नहीं कर सकते, अलग अलग नहीं कर सकते। लाइक ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन, आप ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स को ना ही किसी मेथड से फिजिकली या केमिकली सेपरेट आउट नहीं कर सकते। कंपाउंड की बात करें तो टू और मोर एलिमेंट कंबाइंड केमिकली और फिक्स्ड प्रोपोर्शनल, फिक्स्ड रेशियो में होता है आपका। ठीक है स्टूडेंट्स, तो जैसे कि अमोनिया है, वाटर है, वाटर की बात करें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, क्या हाइड्रोजन ऑक्सीजन आप अलग कर सकते हो फ़िज़िकल मेथड से? नहीं कर सकते। केमिकल मेथड से हाँ कर सकते हैं ज़रूर। तो ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रखनी है। ये जितनी भी चीज़ें होती हैं ये सब एटम मॉलिक्यूल से ही मिलकर बनी होती हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, आप इसके बहुत सारे एग्ज़ाम्पल जानते हैं और बहुत सारे एग्ज़ाम्पल मैंने एक्सप्लेन भी किए हैं, आपने पढ़े भी हैं। So it is very important. और एक चीज़ और है कि कंपाउंड में जो एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं तो ये ज़रूरी नहीं है और मोस्टली कंडीशंस में कि उनके कांस्टेंट पार्टिकल्स की प्रॉपर्टीज़ उस कंपाउंड की प्रॉपर्टीज़ की तरह सेम हो। कंपाउंड की प्रॉपर्टीज़ अलग होंगी, कॉन्स्टिट्यूएंट्स की प्रॉपर्टी अलग होंगी। अब वाटर का ये एग्जांपल लेकर समझ सकते हैं, यदि वाटर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना है तो ना तो वो वाटर अपने आप में एक फ्यूल है क्योंकि हाइड्रोजन फ्यूल होता है, ना ही हम वाटर को ऑक्सीजन की तरह यूज़ कर सकते हैं रेस्पिरेशन या प्रोसेस में। ठीक है स्टूडेंट्स, तो कंपाउंड आपके बहुत सारे हो सकते हैं। कंपाउंड में आपका वाटर है, कार्बन डाइऑक्साइड, अमोनिया गैस और बहुत सारे ऐसे हैं। मिक्सचर की बात करें तो मिक्सचर जो पार्टिकल्स हमारे आपस में मिक्स होते हैं वो दो टाइप में मिक्सचर बनाते हैं, एक होमोजीनियस, एक हेट्रोजीनियस। होमोजीनियस मिक्सचर वो होते हैं जो कंप्लीटली एक दूसरे में डिसॉल्व हो जाते हैं, जिनमें हम पार्टिकल्स को अलग अलग सेपरेट करने के लिए कोई केमिकल प्रोसेस यूज़ करते हैं। और जैसे कि शुगर और वाटर का सॉल्यूशन, आपने वाटर में शुगर डाली तो शुगर धीरे धीरे करके डिसॉल्व हो जाएगी और आप उसे सेपरेट आउट नहीं कर सकते। So it is very important that homogeneous mixture are those mixture where solute completely dissolve in solvent. अब सॉल्यूट और सॉल्वेंट तो आपने पढ़े ही नहीं है। सॉल्यूट तो वो होते हैं बच्चों जो कंप्लीटली डिसॉल्व हो जाते हैं किसी भी सॉल्यूशन में, और सॉल्वेंट वो होते हैं जो डिसॉल्व कर लेते हैं। वहीं हेट्रोजीनियस मिक्सचर की बात करें तो वाटर और सैंड का मिक्सचर, जब आप पानी में मिट्टी मिक्स करते हो तो मिट्टी तो घुलेगी नहीं, बट वो उसके अंदर धीरे धीरे करके फॉर्म्ड हो जाएगी। तो ये आपके हेट्रोजीनियस मिक्सचर हो गए। मान लो मैंने कहा मिक्सचर में आयरन के प्रेजेंट है तो आप उसमें से आयरन को आसानी से अलग कर सकते हैं। सो हेट्रोजीनियस मिक्सचर में जो भी चीज़ प्रेजेंट होगी उसे हम आसानी से अलग कर सकते हैं।
सो स्टूडेंट्स आपको देख रहे होगे आप कि ये दो अलग अलग स्टेट ऑफ मैटर हैं, एक आइस है एक वाटर है। देखिए आइस कैसे मेल्ट हो रहा है, मेल्ट रीजन है कि उसका टेम्परेचर जो है वो कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रहा है, that's why it is melting and it is converting in water liquid. अब हम बात करेंगे फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज की। स्टूडेंट्स ये भी आपने पढ़ी है, बट देखिए फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज वो होती हैं जो colour, odour, melting point, boiling point, density पर डिपेंड करती हैं। ये फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं। जैसे कि स्टेट देखिए, सॉलिड शेप कैसी है, round, colour yellow, smell rubber और बाउंस करती है। तो इस तरीके से ये अपने आप में क्या है, फिजिकल प्रॉपर्टीज। अब सल्फर की बात करें, सल्फर को कैसे आइडेंटिफाई करो भाई, उसकी कलर से कर सकते हो, उसकी स्मेल से कर सकते हो, उसकी डेंसिटी से कर सकते हो। तो स्ट्रॉन्ग ऑर्डर है, येलो कलर है, सॉलिड है, तो ये अपने आप में क्या है, फिजिकल प्रॉपर्टीज है। फिजिकल प्रॉपर्टीज वो होती हैं जिनमें आप कलर, ऑर्डर, स्टेट और उसकी बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट और डेंसिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि ये चीजें चेंज नहीं हो सकती स्टूडेंट्स। जिस स्टेट में जो कलर रहेगा वही रहना है। अब केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करें तो केमिकल प्रॉपर्टीज में आप कंबस्चन, कंबस्टिबिलिटी, कंपोजिशन, रिएक्टिविटी, ये इन चीजों से आइडेंटिफाई करते हैं किसी भी metal, non metal, element, compound, mixture की प्रॉपर्टीज को। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप इन्हें समझ सकते हैं odour, melting point, boiling point, elasticity, colour, shape, इन चीजों से आप फिजिकल प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है स्टूडेंट, नोट करते चलना है आपको, समझते चलना है, क्योंकि ये चीजें आपको आगे नहीं बताई जाएंगी, वहां आपको उसी टॉपिक से रिलेटेड पढ़ाया जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, <coughs> वीडियोस आपको पसंद आ रही है तो वीडियोस को लाइक जरूर करना है भाई, और चैनल सब्सक्राइब तो जरूर करना है। क्लास 11 वालों आप लोग बिल्कुल नहीं हो गए, आपके लिए ये वीडियोस फेमस आपको मिलती रहेंगी जल्दी से। ठीक है स्टूडेंट, तो हमने डेफिनेशन दी, physical properties can be measured और observed without changing the identity और the composition of the substance. ठीक है स्टूडेंट्स, वहीं हम केमिकल प्रॉपर्टीज की भी बात करेंगे। देखिए कुछ सॉलिड्स ऐसे होते हैं कि जो केमिकल प्रॉपर्टीज से ही एक्सप्लेन होते हैं, आइडेंटिफाइड होते हैं। तो केमिकल प्रॉपर्टीज मैंने अभी आपको बताई, जैसे composition, combustibility, reactivity to another elements. Chemical properties क्या एक्सप्लेन करोगे, chemical properties requires a chemical change to occur. किसी भी केमिकल एक्टिविटी में आप किसी न किसी तरीके से उसकी रिएक्शन कराओगे, चाहे टेम्परेचर बढ़ाओ, चाहे उसे एसिड या वाटर से रिएक्शन कराओ, चाहे बेस से रिएक्शन कराओ, तो वो आइडेंटिफाइड करेगा, वो केमिकल प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन करेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। ठीक है स्टूडेंट्स, बार बार आप समझते चलिएगा, नोट करते चलिएगा, कहीं भी कोई प्रॉब्लम आएगी मैं एक्सप्लेन करूंगा, समझाऊंगा आपको, आपको प्रॉब्लम कमेंट में देनी है। सो स्टूडेंट्स, इसके लिए हम एसिड्स का भी यूज करते हैं, बेस का भी यूज कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, सोडियम हाइड्रोक्साइड का हमने लिया, सल्फ्यूरिक एसिड डाला, तो उसमें क्या हुआ, इवेपोरेट होना स्टार्ट हो गया। अब इसने अपनी प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन करा। अब बात करेंगे मेजरमेंट। देखिए हमें मेजरमेंट में क्या चल-, चाहिए होता है, कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू चाहिए होती है और उसका यूनिट चाहिए। लाइक हमने कहा एक टुकड़ा हमने लिया, अब उस टुकड़े का वेट क्या हुआ, मान लीजिए वो 200 ग्राम का है, तो 200 तो उसकी हो गई वैल्यू न्यूमेरिकल, और ग्राम क्या हो गई इसकी unit. So if we are measure then it is represented by the numerical value and the unit also. Measurement system दो टाइप का है, इंग्लिश सिस्टम और मैट्रिक सिस्टम। उसके बारे में बात करते हैं। चलिए तो स्टूडेंट्स इंग्लिश सिस्टम में आपका क्या है, yard, foot, inches, miles, gallon. <coughs> ये इंग्लिश सिस्टम है, इंटरनेशनल सिस्टम है। और वहीं हम यदि मैट्रिक सिस्टम की बात करें तो मैट्रिक सिस्टम में थोड़ा सा डिफरेंट होता है। देखिए मैट्रिक सिस्टम में आप जो यूज करते हैं वो अलग चीज होती है। तो मैट्रिक सिस्टम क्या होता है, जो हम multiples of powers of 10 में रिप्रेजेंट करते हैं। लाइक 1 किलोमीटर की बात करें तो 1 किलोमीटर इक्वल होता है ten to power 3 metre, means 1000 kilometre, 1000 metre, इस चीज से एक्सप्लेन करते हैं। अब देखिए बात करते हैं एसआई सिस्टम ऑफ मेजरमेंट की। देखिए एसआई सिस्टम में आपको पता है कि 7 यूनिट्स होते हैं, length, mass, time, electric current, thermodynamic temperature, amount of substance, luminous intensity. ये 7 एसआई यूनिट होते हैं जिनसे हम पूरे वर्ल्ड में जो भी चीजें प्रेजेंट हैं उन्हें मेजरमेंट करते हैं। इनके यूनिट भी इनके नीचे लिखे हैं, metre, kilogram, second, ampere, kelvin, mole, candela. इसे आपको बिल्कुल रट लेना है कि ऐसा ही ये फिजिकल मेजरमेंट्स होते हैं। अब इनके बारे में समझ लीजिए कि लेंथ क्या है। लेंथ अपने आप में एक मेजरमेंट है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो लेंथ को हम रिप्रेजेंट करते हैं the metre in the length of the path travelled by light in vacuum during a time interval of one upon two nine nine seven nine two four five eight of a second. ये अपने आप में एक इंटरनेशनल प्रॉपर्टी है। वहीं हम मास की बात करें तो a kilogram is the unit of mass, it is equal to the mass of the international prototype of the kilogram. ये अपने आप में एक इंटरनेशनल प्रोटोटाइप है। वहीं टाइम की बात करें तो second is the duration of nine one nine two six three one seven seven zero periods of the radiation corresponding to the transmission between two hyperfine levels of the ground state of cesium 133 atom. Electric current की बात करें तो ये इसका यूनिट होता है एम्पियर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो एम्पियर वो कांस्टेंट करंट है जिसे मेंटेन किया गया है two straight parallel conductor of infinity length of negligible circular cross sectional and placed 1 meter apart in vacuum would produce between These conductors a force equal to 2 into ten to power minus seven newton per metre of length. Temperature की बात करें तो टेम्परेचर का जो यूनिट है वो है केल्विन। नोट करते चलिएगा। So temperature it is the fraction one upon two seventy three point one six of the thermodynamic temperature of the triple point of water. Amount of substance की बात करें तो मोल, इसे तो बिल्कुल रटने आपको है कि the mole is the substance, amount of substance of a system which contain as many elementary entities as there are atoms in 0.012 kilogram of carbon 12. Its symbol is mole. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ये कैंडिला है आपका इसका यूनिट, इसे भी आपकी डेफिनेशन को पढ़ लेना है। तो हमारी कितनी हो गई, मास, वॉल्यूम, डेंसिटी, टेम्परेचर। ये कुछ शॉर्ट टर्म है जिनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए मास के बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। नॉर्मली मास और वेट हम लोग एक चीज समझते हैं, जबकि मास और वेट में बहुत ज्यादा अंतर है बेटा। मास क्या है? The amount of matter present in a substance. Weight क्या है? Gravitational force present in the substance. देखिए मास हमारा मान लीजिए अर्थ पर 120 केजी है, तो ये जरूरी नहीं है कि वेट हमारा मून पर भी इतना, मास इतना ही रहेगा, नहीं, ये हम वेट से बेस करते हैं। वेट हम निकालते हैं, इनका दोनों का रिलेशनशिप है W equal to M G. समझ में आ रहा है बच्चों? ये वेट और मास में रिलेशनशिप है। हमारा जो वेट होता है वो ग्रेविटेशनल फोर्स पर डिपेंड करता है, स्मॉल जी की वैल्यू पर रिप्रेजेंट करता है। फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा स्टूडेंट्स। तो हम जो केमिस्ट्री में अपनी बैलेंसिंग करते हैं वो एनालिटिकल बैलेंस के द्वारा करते हैं। एनालिटिकल बैलेंस के बारे में आप अभी पढ़ेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। और इसके अलावा क्यूब क्या होता है, वॉल्यूम क्यूब में हम मेजर करते हैं। One M L equal to one centimetre cube होता है, one litre equal to one thousand centimetre cube होता है। इस चीज को आप बुक में पढ़ोगे तो मास और वेट का भी मेजरमेंट समझ लेना। आपको मैंने अभी बता दिया ये उसे W equal to M G से रिप्रेजेंट करते हैं। वेट और मास में बहुत डिफरेंट है, ठीक है स्टूडेंट्स। ये चीज आपको नोट करते चलनी है, जहां भी आपको समझ में नहीं आएगा वहां मैं समझाऊंगा। हर वीडियो लगभग आपको 25 मिनट्स की मिलेगी, आपको समझते चलना है, पढ़ते चलना है, जो चीजें भी समझ में नहीं आएंगी मैं समझाऊंगा आपको स्टूडेंट्स। अब हम टेम्परेचर की बात कर रहे थे तो टेम्परेचर आपकी तीन पॉइंट में होता है, फ़ारेनहाइट, सेल्सियस, केल्विन, इन तीनों में आप रखते हैं। डेंसिटी की डेफिनेशन छूट गई। Density is of a substance is its amount of mass per unit volume. Density equal to mass upon volume. इसका ऐसा यूनिट होता है kilogram per metre cube, kilogram per metre cube. Density equal to mass upon volume होता है। अब हम टेम्परेचर की बात करते हैं तो जीरो डिग्री सेल्सियस किसके इक्वल होता है, 273 के। तो टेम्परेचर केल्विन में यदि आप मेजरमेंट कर रहे हैं और सेल्सियस में वैल्यू गिवन है तो उसमें 273 ऐड कर दीजिए, वो वैल्यू आपकी आ जाएगी।
तो स्टूडेंट आपको दिखाई दे रहा है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट की बात करें तो जीरो डिग्री सेल्सियस इक्वल होता है 32 डिग्री फ़ारेनहाइट के। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। 32 डिग्री फ़ारेनहाइट के इक्वल होता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस और इक्वल होता है 273 केल्विन के। So that is very important you just learn the unit of that C equal to five upon nine F minus thirty two ये वैल्यूज़ आपको याद रखनी है, बहुत अच्छे तरीके से याद करनी है। ठीक है स्टूडेंट्स टेम्परेचर की हमने बात कर ली। ठीक है, आगे देखिए मॉलिक्यूल्स किस तरीके से एक दूसरे के साथ बॉन्डिंग करे हुए होते हैं। जो बॉन्डिंग ही उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है स्टूडेंट्स तो हम उनके लिए कैसे उनकी वैल्यू आइडेंटिफाई करते हैं? So that is very important Avogadro number Avogadro number होता है सिक्स की वैल्यू यदि आप मल्टीप्लाई में ऐसे लिखेंगे तो बहुत बड़ी हो जाएगी। हम लिखते हैं सिक्स पॉइंट ज़ीरो आपके कैलकुलेटर में भी नहीं आएगी, इतनी बड़ी वैल्यू होती है। मैथमेटिकल ऑपरेशन करने में बड़ी प्रॉब्लम होगी। तो वहाँ पर ऐड करने में मल्टीप्लाई करने में आपका सब्सट्रैक्शन करने में बहुत बड़ी वैल्यूज़ होती है इन्हें हम जब लिखते हैं। तो इसमें जब हम टेन की पावर से पीछे चलते हैं तो वो माइनस में, आगे की तरफ़ चलते हैं तो प्लस में। उसमें दो टाइप हम यूज़ करते हैं। साइंटिस्टों ने बड़ी बड़ी वैल्यू को रिप्रेजेंट करने के लिए साइंटिफिक नोटेशन की वैल्यू दी थी, जो एक्सपोनेंट की फॉर्म में, यानी पावर की फॉर्म में चलती हैं। और कैपिटल एन क्या वहाँ पर कोफिशिएंट है। लाइक इतनी बड़ी आवोगाद्रो नंबर है तो उन्होंने शॉर्ट करके लिखने के लिए लिखा 6.022 point zero two two into ten to power twenty three इससे हम समझ गए कि ये वैल्यू शॉर्ट में कैसे लिख सकते हैं। अब इस वैल्यू को देख लीजिए आप, कैसे शॉर्ट में लिखे जा रही है ये वैल्यू। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको समझ के चलनी है ये वैल्यू, ताकि आपको यहाँ पर क्लियर हो जाए, कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है स्टूडेंट्स, एक वैल्यू पॉइंट से पहले आनी चाहिए, बाकी सब पावर में चली जाएँगी। कोफिशिएंट देख लीजिए, एक्सपोनेंट कैसे फाइंड आउट करते हैं। सो मैथमेटिकल कैलकुलेशन और number written in scientific notation, that is very important. Now we will discuss about the addition and the subtraction of that. देखिए क्या ये दो फॉर्मूले यूज़ होते हैं, पावर को इक्वल करके रखनी होती है तब हम ऐड या माइनस करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, साइंटिफिक नोटेशन ऐड और सब्ट्रैक्ट करना बहुत समझ में आना चाहिए। देखिए इसको ऐड करना सीखिए, टेन टू पावर फोर है तो आप उसे थ्री को या तो फोर में कन्वर्ट करिए या फोर को थ्री में कन्वर्ट करिए। दोनों एक्सपोनेंट को आपको सेम करना ज़रूरी है। It is compulsory to explain the exponent. Larger वालों को स्मॉल कर लीजिए, यह आसान है, ठीक है। चाहे स्मॉल वाले को लार्जर में कर लिए वो आए भी, दोनों को हमने इक्वल कर ली। यहाँ पावर थ्री थी, हमने पॉइंट से पहले ले गए, एक्सपोनेंट चेंज हो गया आपका। अब इस तरीके से उन दोनों को ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद क्या आंसर आ गया वो भी देख लीजिए, seven point zero five one into ten to power four. ऐसे बहुत सारे न्यूमेरिकल आपकी बुक में दे रखे हैं जो कि आपको करने हैं। एक माइनस वाला न्यूमेरिकल भी देख लीजिए, नोट कर लीजिएगा इसे कॉपी पे एंड टू एंड।
Okay students, thanks for watching this video. Students like करें वीडियोस को, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। I love you friends. Students videos continuously आप चेक करते रहिए, आपको अपडेशन मिलता रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब करना है और सब्सक्राइब करने पर आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन अपने आप मिलेंगे। स्टूडेंट्स ये आपकी पहली वीडियोस थी क्लास 11। ऐसी वीडियोस आपको continuously 25 minutes classes, Rahul sir special classes आपको रेगुलर मिलती रहेंगी। रेगुलर आपको 25 मिनट्स की वीडियोस मिलेंगी और आपको चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन अपने आप मिलते हैं। Okay students, good bye students, love you students.